हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। कैसे हैं आप सब लोग? आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Bird Dreams। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों आज लेकर आया हूं Sunday top question answer की वीडियो, बर्ड से रिलेटेड आपके सवालों के जवाब। और किसी भाई को अगर बर्ड से रिलेटेड कोई भी सवाल पूछना है तो कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट संडे की वीडियो में मैं उसका आंसर देने की पूरी कोशिश करूँगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। पहला सवाल पूछा है रज़ाउल्लाह खान भाई ने, ये कहते हैं सर जी मेरे Budgies के आंख अंधी हुई है और दूसरी भी हो रही है, प्लीज़ इलाज बता दें, जवाब ज़रूर देना, बड़ा टेंशन में हूँ। देखिए रज़ाउल्लाह खान भाई, आपके काफ़ी दिनों से कमेंट आ रहे थे तो मैंने सबसे पहले आपका ही क्वेश्चन रखा है बताने के लिए, तो आप परेशान ना हो। देखिए Birds की आँख में इन्फेक्शन हो जाता है कभी कभी, जिसकी वजह से उनकी आँख बंद हो जाती है। तो मैं आपको दवा बता रहा हूँ, ये जो स्क्रीन पर आ रही है सेफलॉक्स डी नाम का ये आई ड्रॉपर है। इसको आप अपने Birds की आंखों में दो दो बूंद सुबह शाम डालें, दो तीन दिन में ही आपके Birds की आंख बिल्कुल ठीक हो जाएगी, आप परेशान ना हो। अगला सवाल है हिमांशु शाह भाई का, ये कहते हैं मटकी में कंगनी डालें या नहीं। देखिए हिमांशु भाई, मटकी में कंगनी डालने से कोई फ़ायदा नहीं है, Birds उसे खाते नहीं हैं। तो आप जो हैं पॉट में ही, जो उनका खाने पीने का पॉट है उसी में ही आप कंगनी रखें, वहीं से ही आपके Birds खा लेंगे, मटकी में डालने की ज़रूरत नहीं है। अगला सवाल है टू साइड गेमर का, ये कहते हैं भाई मेरे पास एक फ़ीमेल का जोड़ा है, वो ब्रीड करेंगे। देखिए फ़ीमेल के जोड़े कभी ब्रीड नहीं करते हैं, आप जो है फ़ीमेल फ़ीमेल को अलग कर दें। और अगर वो ब्रीड कर भी देती हैं, कभी-कभी फ़ीमेल आपस में मिलकर एग्स दे देती हैं, तो वो एग्स फर्टाइल नहीं होते, उसमें से चिक्स नहीं निकलते हैं, तो ऐसी ब्रीड का कोई फ़ायदा नहीं है, आप दोनों फ़ीमेल्स को अलग कर दें। अगला सवाल है राजलव भाई का, ये कहते हैं लव बर्ड में male फीमेल बता देना संडे को, ओके। तो देखिए राजलव भाई, लव बर्ड में male फीमेल की पहचान इस तरह से होती है कि हमेशा जो है फीमेल बड़ी होती है मेल से, एक तो ये पहचान है। दूसरी पहचान ये है कि जो है फीमेल की जो पूंछ होती है वो यू शेप में होती है और जो मेल की पूंछ होती है वो वी शेप में होती है, नोकीली। और एक तीसरी पहचान ये है कि आप जो है उनको पकड़कर Birds को हाथ में उनके जो है वेंट के साइड पर आप चेक कर सकते हैं उंगली लगाकर, अगर दो हड्डियां अलग-अलग नज़र आ रही हैं आपको तो वो फीमेल है और एक जगह पर ही जॉइंट हड्डी है तो वो मेल होता है। अगला सवाल है सूरजनाथ भाई का, कहते हैं भाई मेरे Budgies ने अंडे दिए हैं, पच्चीस दिन हो गए हैं, अभी अंडे में से बच्चे नहीं निकले, कब तक निकलेंगे बच्चे बतलाएं। दो अंडे दिए हैं। तो देखिए सूरजनाथ भाई, Budgies के अंडों में से सत्रह से इक्कीस दिन में बच्चे निकल आते हैं और आपके अंडों को पच्चीस दिन हो गए हैं तो आपके अंडे ख़राब हो चुके हैं, उसमें से बच्चे अब मुश्किल ही निकल पाएंगे।
अगला सवाल है फॉक्स गेमिंग भाई का, ये कहते हैं भाई मेरी मादी एक महीने से हांडी में जा रही है पर अंडे नहीं दे रही है उसने, और अलग-अलग हांडी में जाती है, एक में नहीं बैठ रही, कभी इधर कभी उधर, कभी किसी हांडी में बैठती है, भाई प्लीज़ रिप्लाई करो। तो देखिए फॉक्स गेमिंग भाई, मादा जो है आपकी जो है मटकी सिलेक्ट कर रही है, अब इसी प्रोसेस में है वो मटकी सिलेक्ट करने के। जब मटकी सिलेक्ट कर लेगी तभी वो एग्स देगी। तो अभी ऐसा होता है शुरू शुरू में फर्स्ट ब्रीड होती है तो मादा जो है मटकी को सिलेक्ट करने में काफ़ी टाइम लगा लेती है। जब वो एक मटकी को सिलेक्ट कर लेगी तब उसमें बैठेगी और उसी में ही एग देगी। अगला सवाल पूछा है शफीक इम्तियाज़ भाई ने, ये कहते हैं भाई आपकी हेल्प की ज़रूरत है बिकॉज़ मैं न्यू बिगनर हूँ और ऐसा है कि मेरे Bajri Parrots की फर्स्ट ब्रीड है और मैंने छोटी-छोटी मटकियाँ लगा दी थी कि मैंने सोचा कि वो ब्रीड करें ना करें, मगर उन्होंने छः छः एग्स दे दिए हैं। अब आप बताओ कि क्या छः एग्स के हिसाब से मटकी छोटी? देखिए शफीक इम्तियाज़ भाई, छः एग्स के हिसाब से आपकी मटकियाँ छोटी हैं, लेकिन अभी आप मटकियों को चेंज ना करें। अगर आप चेंज करेंगे तो हो सकता है कि फ़ीमेल मटकी में ना बैठे, तो नेक्स्ट टाइम आप मटकी चेंज कर देना सेकंड ब्रीड में। अगला सवाल है सूरज जिनवाल भाई का, ये कहते हैं भाई मेरे पास एक ही फ़ीमेल है और चार मेल हैं, तो वो ब्रीड क्यों नहीं कर रही हैं? तो देखिए भाई, एक फ़ीमेल के साथ आपने चार मेल लगा रखे हैं तो वो कहाँ से ब्रीड करेंगे? आपको पेयर बनाना चाहिए अलग-अलग। आपके चार मेल हैं तो आपको चार फीमेल छोड़नी चाहिए। अगर एक फीमेल के साथ आप चार मेल छोड़ेंगे तो वो आपस में पेयर ही नहीं लगाने देंगे, लड़ लड़ के एक दूसरे को, तो उनका पेयर नहीं लगेगा तो ब्रीड कहाँ से करेंगे। अगला सवाल है पटेल वैशाली जी का, ये कहती हैं कि भाई मेरे पास एक पेयर है Budgies की, पाँच मंथ हो गए हैं, मैंने मटकी भी लगाई है पर फीमेल मटकी में नहीं जाती, दाना भी एक्सचेंज करते हैं, क्या करूं, प्लीज़ रिप्लाई। तो देखिए पटेल वैशाली जी, आपको ऐसा करना है कि एक पेयर Budgies का कभी-कभी ब्रीड करने में टाइम लगा देता है, तो आपको अगर चाहती हैं कि जल्दी से आपके यहाँ ब्रीड हो तो आप थोड़े से बर्ड और ले आएँ, दो तीन जोड़े और उसके साथ छोड़ दें, तो आपके यहाँ जल्दी ब्रीड हो जाएगी। अगला सवाल पूछा है जहारा तिनवाला जी ने, ये कहती हैं कि भाई मेरे पास छः मंथ से Bajri तोतों ने ब्रीडिंग नहीं की है, भाई आप बताएं कि हमें क्या करना चाहिए। देखिए आपके पास छः महीनों से Budgies ने ब्रीड नहीं की है तो इसकी वजह ये हो सकती है आपके Birds को प्राइवेसी नहीं मिल रही है, जिसकी वजह से आपके Birds सेट नहीं हो रहे हैं। तो आप अपने Birds को प्राइवेसी दें, और अगर आपने कम Birds पाल रखे हैं तो थोड़े से Birds और ले आएँ, ज़्यादा Birds होते हैं तो वो जल्दी ब्रीड करते हैं। अगला सवाल पूछा है लवली Budgies ओनली दिल्ली। जी भाई मैं संजय दिल्ली से, भाई मेरे पास दस जोड़े Budgies के हैं और उनमें से दो जोड़े फीमेल एग देती हैं केज की ट्रे पर। भाई मैंने मटकी में भी रखता हूँ उन्हें, थोड़ी देर में बैठती हैं फिर बाहर आके बैठ जाती हैं। जी भाई क्या करना चाहिए, प्लीज़ संडे को रिप्लाई करना, वेट फॉर यू। देखिए संजय भाई, आपकी जो फीमेल्स हैं जो एग जो है मटकी में ना देकर ट्रे में दे देती हैं तो उनकी फ़र्स्ट ब्रीड होगी। तो पहली ब्रीड में कभी-कभी फीमेल ऐसा कर देती हैं कि एग्स को बाहर दे देती हैं, तो अगर आप उसको मटकी में रखेंगे तो फीमेल जो है उस एग्स के ऊपर नहीं बैठेगी, क्योंकि जो है वो फीमेल ने एग मटकी में नहीं दिए हैं। आप चाहें तो उन एग्स को दूसरी फीमेल्स के नीचे रख सकते हैं और ये जो फीमेल आपकी बाहर मटकियों से एग दे रही हैं, इनकी फर्स्ट ब्रीड में है ऐसा हो जाता है, सेकंड ब्रीड में वो मटकी में एग देंगी, तो आप परेशान ना हो। अगला सवाल है भोयर भवन भाई का, ये कहते हैं भाई मेरे Budgies के एग ख़राब हो जाते हैं तो क्या करना चाहिए। तो देखिए भोयर भवन भाई, आप जो हैं अपने Birds को विटामिन्स का कोर्स करा दें। हो सकता है आपके Birds के अंदर विटामिन्स की कमी की वजह से एग फर्टाइल नहीं हो रहे हैं, तो आप एक विमरल का कोर्स करा दें अपने Birds को। अगला सवाल है रमीज़ राजपूत भाई का, ये कहते हैं भाई कॉलोनी में फाइटिंग बहुत होती है, इसका सॉल्यूशन। देखिए कॉलोनी में Birds की जो फाइटिंग होती है उसकी मेन रीज़न होता है फीमेल्स का लड़ना। फीमेल्स जो होती हैं मटकियों की वजह से फाइटिंग करती हैं, तो आप कॉलोनी में मटकियां जो है थोड़ा गैप करके लगाएं और ज़्यादा मटकियां लगाएं तो आपके यहाँ फाइटिंग कम होगी। अगला सवाल पूछा है उज़ैर ख़ान भाई ने, कहते हैं अस्सलाम वालेकुम भाई, मेरे Budgies Parrots को तीन महीने हो चुके हैं मगर वो ब्रीड नहीं करते हैं। मैं सॉफ्ट फूड एग फूड भी खिलाता हूँ, मेटिंग भी हुई थी मगर एग नहीं देते हैं, क्या करूँ भाई, प्लीज़ आंसर। तो देखिए उज़ैर ख़ान भाई, आप अपने Birds को विटामिन्स का एक कोर्स करा दें, अपने Birds को एक विमरल का एक कोर्स करा दें। अपने Birds को अगर आप विमरल का कोर्स करा देंगे तो उनके अंदर जो विटामिन्स की कमी हो चुकी होगी वो पूरी हो जाएगी और आपके Birds जो है एग भी जल्दी दे देंगे। बेटा अगला सवाल पूछा है अनिल पटेल भाई ने, ये कहते हैं भाई मेरे पास एक जोड़ा है, मेल एडल्ट है और फीमेल पट्ठा है, फीमेल पास जाती है तो मेल चोच मारता है, भाई क्या करूं, जल्दी जवाब दो। देखिए अनिल पटेल भाई, आपकी फीमेल जो है अभी पट्टी है, वो ब्रीडिंग के एज पर नहीं आई है, इस वजह से आपका पेयर नहीं लग पा रहा और मेल उसको भगा रहा है। तो जब उसकी एज पूरी हो जाएगी फीमेल की तो वो ब्रीड के लायक हो जाएगी, तो उनका पेयर लग जाएगा और वो ब्रीड भी करेंगे। अगला सवाल है यादव किंग ऑफ इंडिया का, आगे कहते हैं भाई मेरे पास Budgies Parrots का एक पेयर है और भाई मैं उनकी एज मेल छोटा है फीमेल बड़ी है, भाई दोनों फीड एक्सचेंज करते हैं और भाई कभी-कभी फीमेल लड़ाई भी करती है, प्लीज़ सॉल्यूशन। देखिए आपका जो है मेल छोटा है और फीमेल बड़ी है तो पेयर लगने में थोड़ा परेशानी होती है और ब्रीड होने में भी परेशानी होती है। तो आप ऐसा करें कि थोड़ा सा एक मेल बड़ा इस फीमेल के साथ डाल दें और उस फीमेल को अलग करके किसी दूसरे मेल के बड़े मेल के साथ डाल दें।
अगला सवाल है मनोज भाई का, ये कहते हैं भाई मेरे पास दो पेयर हैं, एक पेयर कंफर्म है लेकिन दूसरी फीमेल का मेल मर गया था तो मैंने दूसरा मेल डाला और अब उनका पेयर नहीं बन रहा। तो देखिए मनोज भाई, पेयर लगने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, आपने दूसरा मेल छोड़ दिया, थोड़ा सा वेट करें और अपने Birds को प्राइवेसी दें तो आपके Birds का भी पेयर ज़रूर लगेगा।